चलिए रुख करते हैं अगली खबर का, जहां गर्मी के मौसम में एमपी के कई जिलों में पानी की समस्या बढ़ती जा रही है। इटारसी का एक गांव है केसला, जहां पर पानी की इतनी भीषण समस्या है कि लोग सूखी नदी में गड्ढा खोदकर पानी निकाल रहे हैं और प्यास बुझा रहे हैं, या फिर एक किलोमीटर की दूरी तय कर पानी लेने जाना पड़ता है। एक एक बूंद को तरसते आदिवासी ग्रामीणों ने स्थानीय अधिकारियों के साथ नेताओं तक गुहार लगा चुके हैं, लेकिन आज तक इनकी सुध लेने वाला कोई नहीं। गाँव में दस आदिवासी परिवार हैं।
इस समय मैं नर्मदापुर के सबसे बड़े आदिवासी ग्राम केसला में खड़ा हुआ हूँ, जहाँ पर आदिवासी जो हैं वो किस तरह से गर्मी के मौसम में अपने पीने की और उपयोग करने के पानी की व्यवस्था करते हैं। ग्रामीण नदी जो बनी हुई है, जो सूखी नदी है, उसमें झिरिया खोदकर एक एक डब्बा पानी निकाल के अपनी प्यास को बुझा रहे हैं।
अरे हम नदी में आते हैं, कभी पानी आ जाता है तो हम परेशान हो जाते हैं, फिर पानी ले जाते हैं, छना के पानी पीते हैं, मटका में डालते हैं घर ले जाके।
अच्छा, गांव में और कोई साधन नहीं है पानी के लिए?
हम एक किलोमीटर से लाते हैं।
अच्छा।
एक किलोमीटर से पानी लेके आएंगे तो दो पाई की रोटी सब्जी बना के खा के कहीं चला जाए इंसान, इतनी देर में आते हैं।
अच्छा, क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ता है आपको जो सूखी नदी में आते हैं?
हम बहुत बहुत दिक्कत होती है हमको।
क्या दिक्कतें होती हैं आपको?
क्या ये खेतों से निकल के आते हैं, पानी ले जाते हैं, जब पानी पीते हैं, बच्चे को पानी पिलाते हैं।
ले रहा है।
ये तो मेरे को काफ़ी समय हो गया मतलब छः सात साल हो गए कि पानी की इतनी समस्या आती है। गर्मी सिर्फ गर्मी के समय में आती है वो बाकी तो चार महीने काम अच्छा धक जाता है। कई बार आवेदन तो दिए हैं, काफ़ी बार आवेदन दिए तो पंचायत तो ये कहती है कि इतना बजट नहीं है सर मतलब पंचायत के पास कि नल जल योजना कुछ करें।
परिवार को मतलब आठ एक बजे आगे से आने पड़ते पानी भरने। इस कारण जल्दी पानी भर के जाना पड़ता है अपन को यहाँ से। भीड़ हो जाए तो कुछ जगह नहीं मिलता पानी भरने को लेने। तो क्या आप जल्दी कर, बोर भी करवाना है। समस्या बहुत है गर्मी में, है ना।
गर्मी के चार महीने में नदी, सूखी नदी में गड्ढा खोद के झिरिया बनाकर अपने पीने की पानी और ज़रूरत के पानी की व्यवस्था करना पड़ता है। News24 के लिए इंद्रपाल सिंह, इटारसी।